तो देखिए यहाँ पे फाइनली जो है लिंक अब खुल गया है और मैं बिल्कुल यहाँ पे चेक करके आप लोग को दिखा रहा हूँ। मैं गूगल क्रोम खोल लिया हूँ, जैसे मैं चेक कर रहा हूँ बिल्कुल आप लोग कीजिए, बिल्कुल खुल रहा है। और मैं यहाँ पे इस बार डाउनलोड करके दिखा रहा हूँ, पहली बार यूट्यूब पे कोई डाउनलोड करके दिखा रहा है, अभी तक किसी ने डाउनलोड करके नहीं दिखाया है। तो सभी को वीडियो को शेयर कर दीजिए, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट यहाँ पे डाउनलोड करके दिखा रहा हूँ, आप लोग लाइव बने रहें, ठीक है। इस तरीके से गूगल क्रोम आप लोगों ने खोल लिया है। अब देखिए जैसे जैसे मैं कर रहा हूँ बिल्कुल नया लिंक यहाँ पर जारी हुआ है और मैंने खुद डाउनलोड किया है, इसलिए मैं खुद यहाँ पर रिकॉर्ड कर लिया हूँ। देखिए आपको सबसे पहले एस के टी एग्ज़ाम यहाँ पे सर्च करना है, ये लिंक काम करने लगा है। एस के टी एग्ज़ाम यहाँ पे सर्च कीजिए, मैं अलग अलग वेबसाइट पे जा जाकर देख रहा हूँ, ठीक है। एस के टी एग्ज़ाम पे मैं अभी देखा हूँ खुल रहा है, तो एस के टी एग्ज़ाम यहाँ पे मैं सर्च किया हूँ और देखिए सबसे पहले जो आएगा इस पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद नीचे की ओर जाना है, यहाँ पे जो लिंक दिया गया है लिंक लिंक बिल्कुल काम कर रहा है, ठीक है। सबसे पहले नीचे जाना है, बिल्कुल स्पीड में हम लोग नीचे जाएंगे क्योंकि कम समय में आपको यहाँ पे डाउनलोड करके दिखाना है। बिल्कुल यहाँ पे सबसे पहले यूट्यूब पे मैं दिखा रहा हूँ, तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें सभी दोस्तों तक। सबसे पहले मैं बारहवीं का चेक करूँगा, ठीक है, क्योंकि बारहवीं का लोगों को प्रॉब्लम हो रहा है। सबसे पहले मैं बारहवीं का चेक करता हूँ यहाँ पे, तो बारहवीं के लिए यहाँ पे मैं क्लिक कर रहा हूँ, ठीक है। अब आपको देखिए नीचे जो है डाउनलोड डमी रजिस्ट्रेशन कार्ड लिखा हुआ आएगा, ठीक है। नीचे जो डाउनलोड डमी रजिस्ट्रेशन कार्ड लिखा आ रहा है उस पर आपको क्लिक कर लेना है, ठीक है। ये जो लिखा हुआ आ रहा होगा वाइट कलर का, ध्यान से देखिए, उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही यहाँ पे देखिए इस तरह का पेज खुलेगा, थोड़ा टाइम ले सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे कॉलेज सेलेक्ट करना है, जिनका नो फाउंड आ रहा है बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे कॉलेज चूज करना है, सिलेक्ट ऑल कॉलेज यहाँ पे चूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको कॉलेज यहाँ पे सिलेक्ट करना है। जैसे मैं चेक कर रहा हूँ ना, बिल्कुल चेक कीजिए। देखिए मैं आपके सामने खोल कर दिखा रहा हूँ, बिल्कुल खुल रहा है यहाँ पे, बिल्कुल ध्यान से देखिए आप लोग। उसके बाद जो है faculty, student name, father name, date of birth यहाँ पे फिल करूँगा। तो चलिए मैं फिल करता हूँ, सबसे पहले कॉलेज चूज कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं कॉलेज चूज कर रहा हूँ और कॉलेज चूज करते समय एक नाम से बहुत सारा कॉलेज होता है, तो कॉलेज कोड जो बगल में लिखा हुआ है उस पर ध्यान दीजिएगा, ठीक है ना। ऐसा नहीं कि आर एस वाई कॉलेज तो आर एस वाई कॉलेज बहुत सारा होता है, ठीक है। तो कॉलेज कोड पे फोकस करना है आपको कि आपके कॉलेज का कोड क्या है, ठीक है। तो कॉलेज कोड में मैं जहानाबाद एस एस कॉलेज का यहाँ पे दिखा रहा हूँ। उसके बाद आपको ये डालना है कि आप आर्ट्स से हैं, साइंस से हैं या कॉमर्स से हैं। तो मैं सब कुछ यहाँ पे डाल दिया हूँ, ठीक है। उसके बाद व्यू पे आपको क्लिक कर देना है। व्यू पे आप क्लिक कीजिएगा तो देखिए यहाँ पे इस तरीके का आपका खुलेगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए फिर से व्यू पे क्लिक करता हूँ, नीचे नीचे देखिए खुल गया है, ठीक है, नीचे खुल गया है यहाँ पे, तो टिक आउट है। और उसके बाद डाउनलोड रिपोर्ट पे आपको क्लिक करना है। देखिए सुमित कुमार और नगीना प्रसाद, सविता देवी, सब कुछ खुल गया यहाँ पे। अब डाउनलोड रिपोर्ट पे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा, डाउनलोड रिपोर्ट पे टिक करके, ठीक है, टिक कर लेना है और डाउनलोड रिपोर्ट जो है उस पर आपको क्लिक करना है। ये पीडीएफ फॉर्मेट में खुल रहा है, तो यहाँ पे मैं डाउनलोड करता हूँ। तो आपको जो आपका पीडीएफ फॉर्मेट है आप वहाँ से आप कर सकते हैं। यहाँ देखिए पीडीएफ में खुलने लगा है, तो मैं यहाँ पे डाउनलोड कर लिया हूँ। और यहाँ पे देख सकते हैं कि इनका English, Hindi, physics, chemistry, mathematics इन्होंने लिया है। तो आप लोग भी चेक कीजिए इस तरीके से और वीडियो को सभी को दिमाग से शेयर कीजिए। बिल्कुल यहाँ पे खुल रहा है, बस जो नो फाउंड जो दिखा रहा है वो लोग कॉलेज कोड जो है नहीं देख रहे हैं। एक नाम से बहुत सारा कॉलेज होता है, तो कॉलेज कोड अपना सही डालिए तो ही आपका सही दिखाएगा। कॉलेज कोड सही नहीं डालने की वजह से नो फाउंड आप लोग का दिखा रहा है, ठीक है ना। नो रिकॉर्ड
क्या पढ़ाई में आपको आते हैं डाउट तो पाँच सेकंड में डाउटनट के साथ उन्हें करो आउट। बस आपके सवाल की फोटो खींचो, क्रॉप करो, तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। फिर चाहे आपका सवाल फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायोलॉजी का हो, सीबीएसई, यूपी, बिहार, मध्य प्रदेश या अन्य स्टेट बोर्ड का हो, यहाँ तक कि कक्षा सिक्स से बारहवीं IIT-JEE और नीट का सवाल हो, सभी सवालों के वीडियो सोल्यूशन बस पाँच सेकेंड में आपको मिलेंगे डाउटनट ऐप पर। इसके साथ ही डाउटनट ऐप पर चल रही है इंडिया की number one daily online video classes, वो भी इंग्लिश और हिंदी मीडियम में, जहां पूरा कोर्स पढ़ाया जा रहा है। आज ही जाकर इन कोर्सेज का हिस्सा बने और डाउटनट ऐप को इंस्टॉल कीजिए।
फॉर्म वाले बिल्कुल ध्यान से ये देखेंगे, ठीक है ना। फैकल्टी में ध्यान देना कि आप अपना फैकल्टी वही डालना, आर्ट्स है तो आर्ट्स डालना, साइंस है तो साइंस डालना, कॉमर्स है तो कॉमर्स डालना, ठीक है। और कॉलेज कोड बार बार बोल रहा हूँ, कॉलेज कोड बिल्कुल सही से चुनना आप लोग, जो आपका कॉलेज कोड है वही आप लोग डालना, ठीक है। देखिए आसानी से खुल रहा है, बगल में देख रहे हैं कॉलेज के नाम में कॉलेज कोड भी लिखा हुआ है, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपना कॉलेज कोड डालिए और अपना नाम डालिए, फादर्स नेम डालिए और डेट ऑफ बर्थ बिल्कुल सही डालिए। उसके बाद देखिए आसानी से खुल रहा है। तो बिल्कुल आप लोग चेक कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल पे पहली बार सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि ऐसे ही सबसे सटीक अपडेट कहीं मिलेगी तो वो है आपका ABHISHEK Tutorial, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे दिया जा रहा है ABHISHEK Tutorial की तरफ से, तो सभी को शेयर करके बताइए और कमेंट करके बताइए कि आपने चेक किया या अभी तक नहीं किया। अब टेंथ वाले देख लीजिए, टेंथ वालों को टेंथ पे क्लिक करना है, टेंथ वाले को तो आसानी से खुल रहा है। अब यहाँ पे आपको स्कूल कोड, कैंडिडेट नेम यह सब कुछ डाल देना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है, आसानी से खुल जाएगा। तो वीडियो को शेयर कीजिए, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।